जय हिंद साथियों, मैं सर, कैसे आप सब साथ बहुत अच्छे से होंगे। ये SSC GD 2024 के जितने भी बच्चे फिजिकल कटऑफ में पास हुए हैं, आप सब अभी फिजिकल देने के लिए जाएंगे, आपका मेडिकल होगा, बाद में आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। आज की हमारी ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जहां पर कम मेरिट जाती है, वहां से जाकर फेक डॉक्यूमेंट्स बनवाकर वहां से फॉर्म अप्लाई करते हैं और वहां से वो भर्ती होने के लिए अपना जो है पूरी प्रक्रिया पूरी करते हैं। आज आपको बताएंगे कि आपके साथ में क्या होने वाला है और आगे अगर आप भर्ती हो जाते हैं तो आपको जो है पूरा नौकरी करने के लिए मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसी के ऊपर हमारी ये वीडियो है। देखिए मेरे दोस्त, आज की हमारी ये वीडियो कड़वा सत्य है और आपको हो सकता है कि बहुत ख़राब लगे, हो सकता है कि अगर आप हमारे फॉलोअर्स होंगे तो हो सकता है कि हमारे चैनल को आप अनसब्सक्राइब भी कर दें, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो सही बात है उसको हम आपको ज़रूर बताएंगे। जितने भी बच्चे चाहे उत्तर प्रदेश के हों, चाहे बिहार के हों या दूसरे स्टेट के हों, जहां पर मेरिट हाई जाती है, और बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनकी हाइट थोड़ी सी कम होती है, दूसरी जगह पर जैसे छत्तीसगढ़ नक्सलाइट एरिया हो गया, उड़ीसा हो गया और बंगाल हो गया, जम्मू कश-, ये जम्मू कश्मीर हो गया और असम हो गया, नॉर्थ ईस्ट का बहुत सारे इलाके हो गए, जहाँ पर हाइट कम लगता है, मेरिट कम जाती है। अब वैसे जगह से अगर आपने फेक डॉक्यूमेंट्स बनवा रखा है तो अब की बार आप जब भर्ती प्लेस पे जाएंगे, पिछले वाले भर्ती में ही बहुत सारे बच्चों को वहाँ पर पकड़ लिया गया। मान लीजिए अगर आप उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार के रहने वाले हैं, आप असम में जाते हैं तो आपका चेहरा ही देख के लोग पता लगा लेते हैं कि ये यहाँ का है या नहीं है। दूसरी बात, वहाँ का लैंग्वेज आपको नहीं समझ में आएगा, लैंग्वेज भी आपको है, जो कि शरीर का बनावट ही देखने से आदमी बता सकता है ये तो हरियाणा साइड का है, ये तो साउथ का है, ये तो जो है कश्मीर साइड का है, ये तो बंगाल साइड का है। तो मेरे दोस्त, आप बहुत बड़ा रिस्क लेने जा रहे हैं। अगर आप, अ, इस तरीके से करने जा रहे हैं तो आप दो तरीके से फंसेंगे। एक तो हो सकता है उस स्टेट में उस पुलिस के हत्थे आप चढ़ जाएं, हो सकता है कि वहाँ का स्थानीय जनता, स्थानीय लड़के बहुत सारे जागरूक हो गए हैं, हो सकता है कि आप वहाँ पर उनके चंगुल में आ जाएं, फिर आपके साथ में गलत हो सकता है। और अगर आपने सब प्रक्रिया पूरी कर भी लिया और आपने 10वीं पास किया होगा उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह अलग स्टेट से, और आपका डोमिसाइल अलग जगह से, तो फिर वहाँ पर आप ज़रूर पकड़े जाएंगे। आप पीछे वाला वैकेंसी उठा लें, जितने भी बच्चे जिस भी department CRPF, BSF, I, ITBP जहाँ भी सिलेक्ट हुए थे, उनको ज्वाइनिंग सेंटर से वापस कर दिया गया। उनको बोला गया कि आप जाइए अपने घर पे, आपका फिर से वेरिफिकेशन हम कराएंगे और अगर आप सही पाए जाते हैं तो आपका जो है कॉल लेटर जाएगा, आप आएंगे। आज तक उन बच्चों का ज्वाइनिंग नहीं हुआ और आगे भी होने का कोई भी चांस ही नहीं है, क्योंकि वो गलत पाए गए। और बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, सर हमारे साथ वाले बच्चे तो ट्रेनिंग कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। अगर उन्होंने बच भी गए होंगे तो उनका ज़्यादा दिन तक सुरक्षित नौकरी नहीं है, क्योंकि ये सरकारी डिपार्टमेंट है। यहाँ पर एक पॉइंट अगर कुछ गलत मिल जाता है तो डिसमिस फ्रॉम सर्विस। सत्रह साल चाहे आपकी नौकरी हो जाए, चाहे अट्ठारह साल हो जाए, चाहे बीस साल हो जाए। मैंने कल वाले वीडियो में बताया था, एक बच्चा ऐसा था कि जो कि मध्य प्रदेश का था, वो जो है उसका एज अभी पार होने वाला है और उसकी हाइट थोड़ी सी कम थी। उसने जो है जहाँ से एसटी का अपना कैंडिडेट अपना वो बनवाया था, कास्ट सर्टिफिकेट बनवाया था और उससे अप्लाई किया है, अच्छा नंबर पाया है। एक बच्चा इसी तरीके से मेरे पास में परसों ही फ़ोन किया था, उड़ीसा से उसने अपना बोला कि सर हम जो है भर रखे हैं फॉर्म, लेकिन अभी कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह नहीं बनवाए हैं, लेकिन हम वहाँ से हमारा जुगाड़ है हम बनवा लेंगे। तो हमने उसको बहुत समझाने का प्रयास किया, लेकिन फिर उस मेरे को ही समझाने शुरू कर दिया कि सर मेरे साथ वाले तो ऐसे ट्रेनिंग कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। भाई देखिए, हमारा काम है आप सबको सही रास्ता बताना। अगर आप सही सलामत रहे, आपके ऊपर एफ आई आर दर्ज नहीं हुआ, आप जेल में नहीं गए, तो आपके पास में कई ऑप्शन है, कई नौकरी आप कर सकते हैं। लेकिन आप पकड़े गए, आपके साथ गलत व्यवहार हुआ, आप जेल में चले गए, तो फिर आपके साथ में बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये आज की हमारी ये वीडियो थी। बहुत सारे बच्चे बोल भी रहे थे कि सर इसके ऊपर एक वीडियो बनाइए, तो हमने आपका डाउट्स क्लियर कर दिया। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स रह जाता है तो हम आपको ज़रूर कमेंट्स में बताएंगे। दूसरी बात, अगर आपको बुरा लगा हो तो हम आपसे माफ़ी मांगते हैं, क्योंकि ये कड़वा सत्य है और ये हकीकत है।